हेलो एपरनी वेल्कम बेक टू मैं चैल कैसे हो आप सब आप सब बाइस उगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ तो यहां पर मौर्णिंग में बारिस होई थी तो मोसम काफी आदा अच्छा हो गया दो बारिस गBob हो जाती दा बस यहां पर मैंने थोड़ी साथ आप लोगों के लिए एता तो मैंने का आप लोगों को भी दिखा दूंगी मौसम काफी अच्छा है आप लोग देख सकते हैं तो मॉर्णिंग का टाइम है मॉर्णिंग के टाइम में कोभी भी नहीं दिखता है तो मैंने जली से सूट कर लिया था और किसी के सामने वीडियो बनाने में थोड़ा सा मुझे न सरम साम लेकर आएते और मैं में में मेरी मिश्टी आइस्किम खा रही है मुझे रही है छोड़ी सी कम अच्छी लग रही है पता नहीं क्यों होता है, न तो मैंसे मैं चोकलेट वाली ऐस किम बहुत ज़्यादा खाती हूं वैठरसकॉज करती हूं वोटरसकॉज वाटरसकॉज केक वटरसकॉज ऐस किम मुझे बहुत जयादा पसन्द है मुझे चोकलेट काफी ज़्यादा पसन्द है तो दुरने के oven को गहां cautious बार बार आएंगे, बार बार कपड़ी नहीं उतार रही हैं, बार बार मुझे बातें, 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 तो बस कुछ कोई बात थी, तो बस बोही बता रहे थे, तो मैं भी बता रहे थे, मैं भी क्यारीज, मैं भी बाते कर रहे थी अपना और यहां पर हम लोग बना पहुत ज्यादा प्रेस्पी बहुत ज्यादा पर बस साउदानक बल्ले काफियादा सिंपल रैस्पी और तुरंद बन जाते हूं चटनी और मेरी मिष्टी खातिय सौस से तो उसको सौस ही दिया जाता है और यहाँ पर मैं चावल का अटा अरा रोट डाल रही थी और पस हरी मिर्च इसमें डालो अगर आप ब्रत के लिए बनाओ तो इसमें जो कुटू का आटा और मीगी का आटा आता है ना उसका आटा मिला सकते हैं उससे भी टेस्टी बनते हैं उसमें अरा रोट नहीं पड़ता है और पहले से अकर गरम गरम आलू ना मैस कर दो तो कभी भी नहीं फटते हैं वो टाइट हो जाते हैं और पता नहीं मैं क्या कह रही लगे यहां पर भूर अहरा मेन सामने के देखेंगं सामने यह कपड़े उतारने लगे हैं और कॉलर देख रहे हैं साफ है की नहीं है यह गये ते अलका यह कॉलर गंदा हो गया है तो बस इसको लाज़िवैग में डाल देता हूं तो मैं न का हां डाल दो बिलकुल स्टार्ट न एक दिन ही चलते हैं वैसे हस्बेंड मेरे दो दि कपड़े नहीं दुलने पड़ते हैं एक दिन चोड़के मसीन लगाती हूं की ही रख स्चालंगे यहां पर नमक और यहां पर मैस्प करके अड़ेग़के रख दूँगी आलून अप रख त 2 और कछेले हुआ अनुक्थिरों निकला शाएगा अ लोग आलू previously चलनी में रख दिया था और बस यहां पर बस जल्दी जल्दी फटाफट काम कर लूँगी और फिर से आ गए लो बस यह पता नहीं क्या बात कर रहे थे मुझे भी याद नहीं है इतना तो बस यहां पर वो बात बता रहे थे कुछ बहुत ज़्यादा इंपोटेंट ही वो बा कुछ बहुआ है तो कच्चाम धनिया और हरी मिर्च और दो टीन लेसन की कलिया और जीरा कॉला मिर्च सफेद नमक तो इसकी रैस्पी बिद्धें ने आप लोगों के शास शेयर की है तो आप लोग फिल दिन वाच करिए का और ऐसे अगर चटनी बनाते है तो कफे यह यद किसी के साथ भी अच्छी लगती है तो यहां पर मैं थोड़ी सी धनिया भी कट कर दूँगी तो धनिया तो काफी अच्छा ही लगता है और किसी सब्जी में पढ़ाओ और यही वाला धनिया थोड़ा सा मेरा बच गया था तो मैंने इसको ना कट करके रख दिया था प्लेट म झाल झाल और यहां पर हमारी चतनी पिसकर रेडी हो गई आप लोग देख सकते हैं काफी यदा टेस्टी बनी है चतनी तो बस यहां पर अब मैं सेखूंगी थोड़ी दियर बैठ कर फिर मैं सेखूंगी भल्ले तो बैठी तो नहीं थी शायद में भी याद नहीं है मुझे जितना और यहां पर चतनी-का अथा टेस्टी बनी थी और कचाम डालकर चतनी काफी अथा टेस्टी बनती अप vullक मिचको पताहिते और यहां पर दिखा रही हूं बैड के कमरे से पैकार। इसका क्लर काफी आधा अक्छा आया है चतनी का यह देखैंगी है उतनी खाने में अच्छी थी तो बस यहां पर चटनी काला नमक डालो न उससे टेस्ट काफी अधा अच्छा आता है तो यहां पर बस मैं सेखने के लिए आ गई थी भल्ले तो काफी अधा देर हो गई थी पौने 9-9 का टाइम था शायद तो बस यहां पर जल्दी-जल्दी से होगा न तो फट जाते हैं उनमें तेल भी भर जाता है तो अच्छे नहीं लगते हैं तो चलिए पर तोड़ा समय जुग लगाती हूं इंजॉय करिए वीडियो को पर तो देप्यूर में पर वड़ा स हा भी भाता है कि भाता है ी बाइब Sup झाल झाल आप सब आप सब बहुत अच्छी हूंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ तो सुगह न मॉर्णिक में बारिस हुई थी थोड़ा सा मौसम ना बहुत चेंज हो गया है तो मैंने सुचा चलो भल्ले बनावीते साबुदाना के बल्ले काफी ज़ा पसंद है मेरी हट्पेंड को और उसके साथ लाएते कोल्डिंग तो बस आज यह है डिनर हम लोगों का तो मिलूँगी थोड़ देर से बने रहिए मेरे ब्लॉग में बहुत चोटा सा वीडियो है फुल बोच करना प्लीज फ्रेंड्स और मेरे वीडियो ब्लॉग आप लोगों को थोड़े से भी अच्छे लग रहे हों हेल्थ फुल लग रहे हों तो मेक्शोर लाइक शेर सब्सक्राइब करिए और मैं मिलती रहूंगी आप लोगों को ऐसे I lost yet another